नमस्कार दोस्तों, gl Master यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे Dream eleven open super match T twenty जो Wellington Blaze versus Auckland Hearts के बीच में होने जा रहा है, जिसका डेट है दोस्तों दो रात दो बजकर तीस मिनट पर। तो पहला एक मैच था जो सुबह साढ़े छः बजे था, आज का मैच था, तो मैं मैच का वीडियो बनाया था लेकिन मैं टीम नहीं दे पाया था क्योंकि मैं नींद से नहीं उठ पाया था, तो इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो ये मैच मैं कवर कर रहा हूँ, gl टीम जरूर मैं देने वाला हूँ, तो मेरे Telegram Channel पर दे दूंगा। तो दोस्तों इधर से दोनों टीमों का अगर तुलना किया जाए तो वेलिंगटन ब्लेज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। ऑकलैंड हार्ट्स का कुछ ऐसे प्लेयर है जो लास्ट मैच नहीं खेली थी, तो अगर वो खेलेगी तो इंपॉर्टेंट जरूर होगी, तब हम लोग थोड़ा सा रिस्क की मैच हो सकता है। तो मैं अपडेट तो जरूर कर दूंगा कितना इन्वेस्ट करना है कितना नहीं। तो मैं जब मैं टीम कॉम्बिनेशन बनाऊंगा और जो scorecard मैं दिखाऊंगा तो उससे आप लोगों को थोड़ा सा अंदाज़ा लग जाएगा और मैं उधर भी कुछ अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। तो इधर से हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा वेलिंगटन ब्लेज को प्लेयर को लेने की कोशिश करेंगे और अगर ऑकलैंड हार्ट्स का कुछ नया प्लेयर जो है वो अगर ऐड हो जाएगा लाइनअप पे तो उसका पिक करना है या नहीं, वो सारी चीज़ें हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन तीन से चार ऐसे ऑप्शन है जिसको आप लोग फिक्स रखते हुए तीन चार मतलब दो तीन प्लेयर को आप लोग इधर उधर कर सकते हो, मतलब रोटेशन में यूज़ कर सकते हो, तो gl जरूर आ सकता है, ठीक है। तो वो मैच के मतलब टॉस के अकॉर्डिंग मतलब हम लोगों को जाना है, टॉस के ऊपर हम निर्भर करेगा। तो सारा चीज़ें हम लोग डिस्कस जरूर करने वाले हैं, लेकिन आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा, मेरे यूट्यूब चैनल को जिसने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चैनल पर जो नए आए हो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना भूलना मत। और उसके साथ साथ दोस्तों मेरा gl Master Telegram Channel जो है ना, उधर आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि उधर ही मैं आपको gl टीम प्रोवाइड कर दूंगा जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। लेकिन ज्वाइन करना किसी प्रकार का, आप लोग जो मेरा वीडियो अभी देख रहे हो ना उसका टाइटल को आप लोग क्लिक कीजिए, सीधा डिस्क्रिप्शन पर चले जाइए, थोड़ा सा नीचे आके देखिएगा दो ब्लू कलर के लिंक दिया हुआ है, my Telegram channel link, my Telegram group link, दोनों का आप लोग क्लिक करके जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके लाइक करके जरूर बता दीजिएगा, और अगर अच्छा लगे तो शेयर करना भूलना भूल मत भूलना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों दोनों टीमों का जो एक एक करके मैच हो चुका है उसका scorecard देखेंगे, और ऑकलैंड हार्ट्स का दो दो हज़ार तेईस का ही जो पहले सीजन मतलब इस सीजन का पहले जो सीजन था ना वो उसका दो एक, एक दो scorecard हम लोग देखेंगे, तो उससे हम लोगों को और भी ज़्यादा अंदाज़ा लग जाएगा कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं। तो चलिए दोस्तों देर ना करते शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों पहले ऑकलैंड हार्ट्स का एक scorecard जो है नए नए scorecard जो एक दिन दो दिन पहले मैच खेला था तो उसका scorecard देख लेते थे कि इधर से कैंटरबरी मैजिशियन के साथ मैच था, तो पहले बैटिंग किया था कैंटरबरी मैजिशियन 127 रन आठ विकेट खोकर बनाई थी। बॉलिंग परफॉर्मेंस इधर से क्या हुआ था ऑकलैंड हार्ट्स का अन्ना ब्रोइंग दोस्तों चार ओवर चौबीस रन कोई विकेट इसको नहीं मिला है। बे ब्री इल्लिंग को कोई विकेट मिला, हक्कर को कोई विकेट मिला, पेनफुल को एक विकेट मिला था। ऋषिका जसवाल इसका रिकॉर्ड मेरे को नहीं मिला है, कितना अच्छा होगा वो नहीं पता सकता मेरे को पता है। तो लेग ब्रेक बॉलर है तो लेग ब्रेक बॉलर तो इंपॉर्टेंट हो सकता है मतलब खास करके वुमेन्स मैच में। तो स्काई बोर्डन को देखिए दोस्तों इसका रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन इसको चार विकेट मिला था। लेकिन चार विकेट क्यों मिला था, ये डेथ ओवर में बॉलिंग डाली थी, तो इसलिए फिर से अगर डेथ ओवर में बॉलिंग डालेगी तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन पहले बैटिंग करेगी तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगी, क्योंकि इसके ऊपर थोड़ा मतलब बहुत सारे यूज़र इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएगा, क्योंकि ये चार विकेट लेके गए थे, लेकिन उसको मालूम ही नहीं है कि ये चार विकेट कब कब मिला था इसको। तो इधर से डेथ ओवर में इसको ज़्यादातर विकेट मिला था, तो हम लोग पिक करके जा सकते हैं, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन तब ट्राई कर सकते हैं जब ये पहले बॉलिंग करेगी इसका टीम, ठीक है। तो इधर से चार विकेट लेकर गई थी। तो इधर से देख लेते हैं बैटिंग परफॉर्मेंस क्या हुआ था, उतना कुछ खास नहीं हो, तो बीस ओवर में सिर्फ एक सौ सोलह रन ही बना पाई थी सच्ची सहरी दोस्तों। इसका रिकॉर्ड ठीक ठाक है दोस्तों, इसका मतलब अनुभवी है मतलब ये टी ट्वेंटी मैच खेलने की, तो इसके ऊपर आप लोग जा सकते हो। अन्ना ब्रोइंग चार रन बनाई थी। बेल्ला आर्मस्ट्रॉन्ग ये भी एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकती है, एक अनुभवी प्लेयर है, लेकिन हाँ इस मैच में थोड़ा सा फ्लॉप गई थी। इसके अलावा प्रू कट्टन दोस्तों ये हर वक्त दोस्तों बीस पच्चीस रन बना के आप लोगों को दे सकती है, तो आप लोगों को टीम में जरूर रहना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जे पेनफोल दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों से हम लोगों को पॉइंट देके जा रही है, तो इसलिए हम लोगों को तो पिक जरूर करके जाना चाहिए। बाकी दोस्तों इधर से देख लेते हैं क्या हुआ था। स्काई बॉर्डन दोस्तों बीस रन बना के गई थी, केट पेडरसन आठ और एमी हक्कर ने पाँच रन बना के गई थी। तो दोस्तों इधर से वेलिंगटन ब्लेज का एक स्कोर कार्ड हम लोग देख लेते हैं, जो रिसेंटली स्कोर कार्ड है। रेबेका बर्न्स दोस्तों इधर से देखिए बीस रन बनाई थी, तो पहले बैटिंग किया था। किसके साथ मैच हुआ था दोस्तों, इधर से ओटागो स्पार्क के साथ। तो पहले बैटिंग करते हुए एक सौ चालीस रन आठ विकेट खोकर बनाई थी। और उसके बाद दोस्तों देखिए रेबेका बर्न्स बीस रन, जेसिका मैकफाइडन दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से शानदार ऑप्शन बन जाएगी, विकेट कीपिंग भी करेगी और बहुत ही ज़्यादा हार्ड हिटर प्लेयर। ये दोनों जो प्लेयर है ना दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हार्ड हिट प्लेयर, हार्ड हिटर है, खास करके दोस्तों रेबेका बर्न्स। ये हर वक्त दोस्तों बैटिंग मतलब आप लोग देखिएगा मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड हिट करते हैं, तो इधर से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगी पहले बैटिंग में। एमिली कार दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों सब लोगों को पॉइंट देके जाएगी, इसके बारे में जितना कम बोल उतना ही बेहतर है। जी जी प्लीमर दोस्तों ये भी एक शानदार ऑप्शन बन जाएगी, इंटरनेशनल मैच भी कुछ खेली है और अनुभवी प्लेयर है, बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में गुजर रही है, तो इंपॉर्टेंट जरूर है खास करके फर्स्ट बैटिंग में, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इधर से लिया कास्पर एक दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बॉलिंग बहुत शानदार लेग ब्रेक बॉलर करती है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में आप लोग सोच सकते हो एमिलिया केर के साथ, ठीक है। केट चांदला दोस्तों ये भी बॉलिंग डालती है, ओडीआई मैच कुछ दिन पहले हो रहा था तो उधर बॉलिंग डाल रही थी, लेकिन टी ट्वेंटी में इसको बॉलिंग बॉलिंग का मौका नहीं मिला था। जेसकार पहले बॉलिंग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करके जा सकते हो, डेथ ओवर के आसपास बॉलिंग डालती है, पावरप्ले में एक दो बार बॉलिंग करेगी तो बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन बन जाएगी। बैटिंग से भी आप लोगों को पॉइंट देके जाएगी। अगर WB-W का कुछ आ, मतलब बुरा हाल हो जाएगा तो जे कार बैटिंग से भी आप लोगों को पॉइंट देके जा सकती है। बाकी इधर से देखिए केटलिन किंग बहुत ही ज़्यादा नीचे बैटिंग कर रही है, तो इसलिए उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, खास करके फास्ट बैटिंग में आप लोग ट्राई कर सकते हो, लेकिन सेकंड इनिंग्स में ट्राई करने का कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक दो बार कभी कभार डेथ ओवर बॉलिंग डालती है। नतीसा कटियर दो रन और निकोले वेयर दोस्तों दस रन बना के गई थी। तो इधर से बॉलिंग परफॉर्मेंस क्या हुआ तो देख लेते हैं कौन सा प्लेयर क्या हुआ किया था। जरा जेरली दोस्तों ऑफ ब्रेक बॉलर है, बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन बन जाएगी। बहुत दिन से दोस्तों इस सीजन में खेल रही है और दोस्तों वेलिंगटन ब्लेज के टीम की तरफ से ही बहुत दिन से खेल रही है, तो इंपॉर्टेंट जरूर है। चार बार बॉलिंग कर रही है। जेस कर दो विकेट लेकर गई थी, लिया कैस्पर दोस्तों तीन विकेट लेकर गई थी। निकोलो वेयर दोस्तों इसका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, तो इसके ऊपर आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। इस बार हो सके तो देखिए पहले बॉलिंग में तीन चार विकेट लेके चला जाए, ठीक है। एमिली कर दो विकेट लेकर गई थी, नदीसा कॉडियर ने सिर्फ एक ओवर डालने का मौका इसको मिला था। तो दोस्तों ऑकलैंड हार्ट का जो पिछले सीजन का जो भी एक दो स्कोर कार्ड में देखने के लिए बताया था, जैसा देखिए किसके साथ वेलिंगटन वुमेन के साथ ही मैच हुआ था। सच्ची सारी इस बार बैटिंग मतलब पहले बैटिंग किया था, एक सौ इकतीस रन बनाया था। तो इधर से देखिए एमिली सॉरी सच्ची सारी तीस रन बना के गए थे, एन्ना ब्रोइंग जीरो, बेला आर्मस्ट्रॉन्ग दोस्तों बारह रन बना गए थे, प्रू कट्टन बीस रन, इस बैल गेजे बीस रन। तो इधर से प्री कट्टन देखिए हर वक्त दोस्तों इधर से बीस पच्चीस रन आप लोग जरूर इसके ऊपर आप लोग जा सकते हो, मतलब बीस पच्चीस रन जरूर बना के दे सकती है, तो लगभग ये ड्रीम टीम पे आ सकती है, ठीक है। इस बेल गेजे बीस रन, स्काई बॉर्डन दोस्तों अट्ठाईस रन बना के गई थी। बाकी दोस्तों इधर से हेली हडलस्टोन, हॉली हडलस्टोन ने ग्यारह रन बनाई थी। तो इधर से बॉलिंग परफॉर्मेंस क्या हुआ था देखिए, बॉलिंग से भी बहुत शानदार परफॉर्मेंस करके गई थी। जोस पेनफुल दोस्तों जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से हम लोगों को पॉइंट देके जा रही है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चार विकेट लेके गई थी। एमी हक्कर को कोई विकेट नहीं मिला, पर थॉमसन स्क्वायर में नहीं है शायद, अन्ना ब्रोइंग को दो विकेट मिला और हॉली हडलस्टोन को दो विकेट मिला था। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ नहीं हम लोग देखेंगे, सीधा कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे क्योंकि कॉम्बिनेशन ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है इस मैच में, ठीक है। तो उससे पहले फिर से आप लोग याद दिला देता हूँ, मेरे यूट्यूब चैनल को जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं की तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और मेरा GL master Telegram channel join नहीं की तो जरूर ज्वाइन करके रख दीजिए, क्योंकि उधर मैं आपको gl टीम प्रोवाइड कर दूंगा जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। तो इधर से विकेट कीपिंग सेक्शन से देख लीजिए, जे मैकफेरियन दोस्तों ओपनिंग में आ रही है, विकेट कीपिंग भी कर रही है, तो इंपॉर्टेंट जरूर है। लेकिन इधर से दोस्तों आई गेजे अगर खेलेगी ना, ये भी इंटरनेशनल मैच खेली है तो इंपॉर्टेंट जरूर रहने वाली, लेकिन लास्ट मैच नहीं खेली थी, इस मैच खेलेगी कि नहीं खेलेगी पता नहीं है। लास्ट फाइनल लाइनअप क्या आता है उसके ऊपर हम लोग को नजर रखना चाहिए। मैं भी अपडेट जरूर टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो इधर से दोस्तों एम ग्रीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन लास्ट मैच नहीं खेली थी, इस मैच में खेलेगी कि नहीं खेलेगी पता नहीं। बेला आर्मस्ट्रॉन्ग ठीक ठाक ऑप्शन है, पहले बैटिंग में आप लोग ट्राई कर सकते हो। इधर से रेबेका बार्न्स ओपनिंग में आ रही है वेलिंगटन ब्लेज की टीम की तरफ से, सीकिंग बहुत ज़्यादा नीचे बैटिंग करने के लिए आ रही है। एस बॉर्डन दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों से हम लोग को पॉइंट देके गई थी, तो इंपॉर्टेंट जरूर बनेगी। बाकी दोस्तों सच्ची सहरी को हम लोग इधर से पिक कर सकते हैं, एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकते हैं। जी प्लिपमार को हम लोग जरूर पिक करेंगे। उससे पहले ऑलराउंडर सेक्शन में देख लेते हैं, सोफी डिवाइन तो नहीं खेलने वाली है, तो एमिली कार को, जे पेनफेल को तो लास्ट मैच जो आ, लास्ट सीजन का जो स्कोर कार्ड आप लोगों को मैं दिखाया था, चार विकेट लेके गए थे, आप लोगों को याद है। बॉलिंग से भी बैटिंग से भी आप लोगों को पॉइंट देके जाएगी। कैप्टन वाइस कैप्टन का ये भी एक शानदार ऑप्शन बन जाएगी। ले कैस्पर एक दोस्तों इसको तो जरूर हम लोगों को लेना चाहिए कि चांदला दोस्तों बॉलिंग भी करती है, इसको अगर मौका मिलेगी तो बहुत शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। सात परसेंट के आसपास सिलेक्शन है, कुछ टीम में आप लोग एक दो टीम में जरूर आप लोग इसको रोटेशन में यूज़ कर लीजिएगा। बाकी ये बॉलिंग को हम लोग बाद में देखेंगे। बॉलिंग सेक्शन से जे कार को तो हम लोगों को आ, मतलब क्या क्या हर कंडीशन में हम लोग को लेके जाना चाहिए। बाकी इधर से एन वेयर्ड को हम लोग लेके जाएंगे, तीन से दो, तीन से तीन ओवर तो जरूर डालने वाली है, ठीक है। बाकी इधर से और कोई उतना कुछ खास नहीं है। आर जायसवाल जिसका रिकॉर्ड मेरे को नहीं मिला था, तो लास्ट मैच में चार ओवर कन्फर्म बॉलिंग डाली थी, एक विकेट भी लेके गई थी, तो सेकंड इनिंग्स में हम लोग जरूर ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इधर से दोस्तों दो ऑप्शन अभी के लिए बच रहा है, ज़ारा जेडली को हम लोग पिक कर सकते हैं। एक ऑप्शन जो अभी के लिए बच रहा है, आप लोग ए ब्रोइंग को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो इधर से जो जी प्लिमर था इसको आप लोग ट्राई कर सकते हो। पहले बैटिंग में आप लोग जी प्लिमर को जरूर ट्राई करके जाइएगा। तो अभी के लिए मैं क्या करूँगा कि सॉरी इधर से ए ब्रोइंग को हम लोग ट्राई कर सकते हैं। तो ये चारों प्लेयर को मैं ऑकलैंड हार्ट्स की टीम की तरफ से लेके जाने वाला हूँ, अगर पुराना कोई नया प्लेयर नहीं अगर खेलेगी तो, ठीक है। जैसे कि मैडी ग्रीन, इसके अलावा दोस्तों इधर से आई गेजे, बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों ब्रुक हेलीडे, ठीक है। तो बाकी इधर से F Jonas, M main M Penfold, ये भी दोनों प्लेयर है ना, एफ जोनास और एम पेनफोल्ड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके एम पेनफोल्ड फास्ट बॉलिंग में आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर इसको देके जा सकते हो, ठीक है। बैटिंग से भी आप लोग थोड़ा बहुत पॉइंट देके जाएगी। तो ये दोनों प्लेयर अगर खेलेगी, बाकी जो तीन दो तीन प्लेयर के मैं बारे में बताया था तो थोड़ा सा रिस्की मैच हो सकता है, तब हम लोग थोड़ा सा हाँ हाँ संभल कर खेलना चाहिए, ठीक है। तो सोच लीजिए वो नहीं खेल रही तो इसलिए ये कॉम्बिनेशन हम लोग बनाए हैं। तो captain vice captain, captain vice captain किसको देना चाहिए? पहला ऑप्शन एमिली कार, सेकंड वाला जो ऑप्शन है एलियो कास्परेक्स, थर्ड वाला ऑप्शन जो है जे पेनफोल। ये तीनों प्लेयर के ऊपर आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर चला जाइएगा। बाकी जे कार को जरूर कुछ टीम में भी सी ट्राई कर सकते हो। और जैसे दोस्तों इस बाउडन को तो तब मैं बताया था कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करोगे कब, जब पहले इसका टीम बॉलिंग करेगी तब, ठीक है। तो ये तो हो गया। और पहले बैटिंग में जे मैकफेडिन और आर बर्न्स, ये दोनों प्लेयर के बीच में कोई एक प्लेयर अच्छा स्कोर बना के जा सकते, तो आप लोग एमिली कार के साथ रेबेका बार्न्स को एक बार वीसी, और दोस्तों इधर से आप लोग क्या करोगे, एमिलिया कर के साथ एक बार रेबेका बार्न्स को वीसी और एक बार आप लोग एम मैकफेडन को वीसी ट्राई करके जा सकते हो, खास करके फर्स्ट बैटिंग में, ठीक है। तो ये सारे प्लेयर को आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो, तो जरूर यहाँ gl आएगी। और दोस्तों इधर से जो इंपॉर्टेंट जो प्लेयर मैं बताया था तो जरूर आप लोग को याद रखना चाहिए। एफ जोनास इंपॉर्टेंट है अगर वो खेलेगी तो, बाकी एम पेनफोल्ड इंपॉर्टेंट है ऑकलैंड हार्ट्स टीम की तरफ टीम की तरफ से। बाकी इधर से और कोई खास नहीं है, तो एक दो टीम में जरूर आर जायसवाल को ट्राई कर सकते हो। ऋषिका जायसवाल, इसका रिकॉर्ड नहीं मिला है मेरे को, मैं बार बार कह रहा हूँ। बाकी इधर से ब्रुक हेलीडे बैटिंग बॉलिंग दोनों सब लोगों को पॉइंट देके जाएगी, उतना कुछ खास मतलब रिकॉर्ड है नहीं, लेकिन मतलब बहुत पुराना प्लेयर है तो ज़रूर इंपॉर्टेंट है। बाकी एम ग्रीन अगर खेलेगी तो ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फील्डिंग बहुत शानदार तरीके से करती है और ऐसे जगह पे रहती है ना वो, मतलब कैचिंग से आप लोगों को बहुत ज़्यादा पॉइंट देके जा सकती है और विकेट मतलब रन आउट का भी पॉइंट देके जाएगी और बैटिंग बहुत शानदार कर लेती है, इंटरनेशनल प्लेयर है। बाकी बेला आर्मस्ट्रॉन्ग को कुछ टीम में आप लोग जरूर ट्राई करके जाइएगा, ठीक है। तो ये सारे प्लेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। तो इसके ऊपर आप लोगों को खासा ध्यान देना चाहिए। तो ये टीम कॉम्बिनेशन आप लोग जरूर बना के जाइएगा। और दोस्तों यही टीम कॉम्बिनेशन अगर दोस्तों सोच लीजिए वेलिंगटन ब्लेज पहले बॉलिंग कर रही है, तब आप लोग ओपनर से मैच फिनिश हो सकती है, तब आप लोग ये इसको कैप्टन और इसको बीसी जरूर देके जाइएगा। एक वन साइड टीम कॉम्बिनेशन जरूर आप लोग बना लीजिएगा, क्योंकि ये मैकफिडियन जो विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देगी और रन भी बनाएगी। और रेबेका बार्न्स दोस्तों इसको आप लोग वीसी ट्राई कर सकते हो। सोच लीजिए कि एमिली कार, एल कास्पर, जे कार, ज़ारा जेरली, एन वेयर, ये सारे प्लेयर को एक दो करके विकेट मिला था, ज़्यादा विकेट नहीं गिरा है। तो लगभग अस्सी पचास पिचासी रन के आसपास हुआ है। और जो पुराना कुछ प्लेयर इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं खेल रही है तो 100 रन के भीतर है ना ये ऑल आउट हो सकती है, नहीं तो ऑल आउट नहीं हुआ तो ज़्यादा रन भी नहीं बना पाएगी। तो ऐसे सोच कर मैं ये टीम कॉम्बिनेशन बना रहा हूँ, तब आप लोग इसको कैप्टन इसको भी सी वन साइडेड मैच अगर चला जाएगा ना, हम लोगों को जरूर फायदा होने वाला है, ठीक है। तो आप लोग जरूर वन साइडेड टीम कॉम्बिनेशन बना लीजिएगा, ठीक है। और बाकी कैसे प्लेयर को रोटेट करना करना है, कहाँ करना है, तो आप लोगों को मैं बता चुका हूँ, तो आप लोग जरूर ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है। तो अगर अगलन हर्ष पहले बॉलिंग नहीं करेगी तो इस बाउडन के ऊपर आप लोग थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा लेकिन रिस्क ले सकते हो। इसके अलावा से ए ब्रोइंग के ऊपर आप लोग रिस्क लेके जा सकते हो, सच्ची शहर के ऊपर आप लोग रिस्क लेके जा सकते हो। ऐसे करके एक दो प्लेयर के ऊपर रिस्क लेके बाकी कोई जो इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में बताया तो उसको आप लोग यूज़ कर लीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को छोटा सा जानकारी दे पाया हूँ। वीडियो prediction के जरिए आप लोग शानदार टीम कॉम्बिनेशन बना लोगे और बहुत शानदार विनिंग करके आओगे, ठीक है। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके लाइक करके जरूर बता दीजिएगा। आप लोगों को दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं इस मैच के अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।